खुल गया, खुल गया, खुल गया नेचर व्यो फैमिली रेस्टूडेंट जहां सभी तरह के वेज एंड नॉन वेज की कई वेराइटी उपलब्द है सुन्दर मनमोहग प्राकृतिक मेचारों के बीच आनन्द ले अपने फैपरिट खाने का यहां डेस्टिनेट मैरिस पार्टी, किटी पार्टी, बर्थडे पार्टी, इंगेजमेंट सेरोमनी आदी हिले भी आ सकते हैं तो पूरी हमारा पता है नियर खंडोली पार्क किरडी जार्खन हमें संपर्क करें अविनास अंसु मोबाइल नंबर 8789-905694 जार्कन पश्चिम बंगाल सीमा से धनबाचिला के रास्ते बिहार सहीत अन्यर राचो में पृतिबंधित थाई मांगूर मचली की तसकरी पृतिदीन दरजनों वाहन से जारी है जार्कन बंगाल बॉर्डर पर इसी मैथन थाना को बीती राध बड़ी कामिया भी मिले गुप्तु सुचना के आधार पर मैथन पृतिबंधित थाई मांगूर मचली गाड़ी जार्कन में प्रवेश कर रही है सर्वी पुलिस की गस्ती ने बढ़ाते हुए जार्कन अभियान तेज कर दी कारी संख्या WB 25J 8286 को रोका गया और जार्कन क्या गया जार्कन परांथ पाया गया कि कारी में प्रतिबंधित थाई मांगूर मचली लोड़ है पुलिस ने मौके से तीन लोगों को हिरासत में लिया है प्रतिबंधित थाई मांगूर मचली लोड़ पीकप वाहन को चप्त कर थाने लिया आई जप्त वाहन से चलान जाच पुलिस की तो उसमें सिस्टी रोड लाइन डुमर कुंडा नियर मुकल पेट्रोल पंप जिला धैनवाद अंकित है पुलिस मामले की ज़ाच में जुट गई है पीकप वाहन प्राइबर ने बताया कि मोगरा पश्चिम बंगाल से लोड़ कर विहार मचली लेकर जा रहा है इस मामले पर अंचल पुलिस निर्चक अक्षेर राम ने कहा कि जाच उपरांस कारवाई करेंगे जो भी व्यक्ति कानून के खिलाफ कारी करेंगे उस पर कानूनी कारवाई की जाएगी पश्चिम बंगाल से प्रतिदिन दर्जनों की संक्या में प्रतिबंधित थाई मांगून मचली का वाहन जारखन प्रवेश करता है जो कि पश्चिम बंगाल के नेहटी अवल सिधिन नामक ट्रांसपोर्ट से लोड़ किया गया है जिसका संचालक मुहमद मुर्तजा आलम उर्फ कोची है जिसके द्वारा विहार के गया में साजिद भाई को पहुँचाने का काम करते हैं तदा इसे जुड़े अस्थानिये मुके सिंग वच्चन्दन नंदी पासिंग का कारे करते हैं और नीमिया घार से राकिस गुपता वर्राज कुमर महतु पासिंग करते हैं अभी चेकिंग का है वो चेकिंग करेंगे इसके बाद यहां अभी पक्रे है तो अपना एक करवाई करेंगे तो सुझना तो मिली होगा आपको अभी हम चेकिंग में निकिने हैं अभी जनकारी अभी तो आप लुक से पता कर रहा है किस पक्रें हैं निश्टी तरुक से हम जो करवाई करेंगे, जो कानून के जायरे में आएंगे और गलत काम करेंगे, उनके वरूप करवाई की जाएंगे.